सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रियलमी की तरफ से। एक है रियलमी का 6i जो आपको मिलता है तेरह हज़ार का, दूसरी तरफ है Realme C fifteen latest edition जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है ग्यारह हज़ार का। तो दोनों में दो हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं Realme 6i के साथ तेरह हज़ार में क्या क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक मिल जाता है काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का कवर। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। क्वालिटी इसकी आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है और ये एक टाइप सी केबल है। तो 6i के अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट दिया गया है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। अब इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक 20 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है। हालांकि ये मोबाइल 30 वाट का फास्ट चार्जर भी सपोर्ट करता है, तो आप मार्केट से भी खरीद के एक इस्तेमाल कर सकते हैं 30 वाट का चार्जर इस मोबाइल के साथ। अब दोस्तों ये सारा सामान आपको मिलता है Realme 6i के साथ तेरह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल भी मिल जाती है काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की, इसी के साथ आपको कवर भी काफ़ी अच्छा दिया गया है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको चार्जर बहुत अच्छा मिल जाता है। चलिए देखते हैं फिर भी अगर आप 2000 कम खर्च करते हैं C15 के लेटेस्ट एडिशन पे तो 11000 में इसके साथ क्या क्या मिलता है। तो इसकी भी बॉक्स में आपको पैकिंग वैसे ही दी गई है। मिनी बॉक्स में लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल। पहला फ़र्क ये है कवर इसके साथ आपको नहीं मिलता। मोबाइल का डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में आपको दी गई है ये डेटा केबल। इसकी क्वालिटी हल्की है 6i की केबल से और ये एक टाइप सी केबल नहीं है, USB to micro USB cable दी गई है इसके साथ। तो दोस्तों डेटा केबल की क्वालिटी के अंदर दूसरा फ़र्क है, 6i के साथ ज़्यादा अच्छी है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर। अब इसके अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक 18 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो इसके साथ आपको 18 वाट का मिलता है, 6i के साथ है 20 वाट का। चार्जर वैसे ज़्यादा बढ़िया है 6i के साथ ही, क्योंकि चार्जर की जो बिल्ड क्वालिटी है वो 6i की ज़्यादा बढ़िया है इस चार्जर से। तो दोनों मोबाइल्स में देखा जाए तो रेट के हिसाब से बॉक्स के कंटेंट्स अच्छे ही दिए गए हैं। 6i की कीमत भी 2000 ज़्यादा है, तो उसके अंदर आपको खूबियाँ भी ज़्यादा दी गई हैं। तीन चीज़ों में ज़्यादा बढ़िया है वो मोबाइल। एक तो आपको कवर दिया गया है, दूसरा टाइप सी केबल है ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की, तीसरा आपको चार्जर ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। तो इस चीज़ में देखा जाए तो दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो वैसे तो दोनों के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन दिया गया है, लेकिन बहुत ज़्यादा शाइनी डिज़ाइन है 6i का। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पर बहुत अच्छी लग रही है। बाकी इस पर स्क्रैचेस आसानी से आ जाते हैं क्योंकि डिज़ाइन ही कुछ इस तरीके का है।
वहीं दूसरी तरफ Realme के C15 में आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, ज़्यादा शाइनी तो नहीं है, बाकी इस पर स्क्रैचेस कम आते हैं 6i के कंपैरिजन में। तो दोनों मोबाइल्स में डिज़ाइन में अपनी अपनी खूबियाँ हैं, एक देखने में ज़्यादा बढ़िया है, दूसरा क्वालिटी में अच्छा है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो C15 में आपको पीछे चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका आठ मेगापिक्सल का, फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको बैक पैनल पे दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ 6i के अंदर आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है Realme 6i के अंदर ही। कैमरे को लेकर इन दोनों मोबाइल्स में Realme 6i ज़्यादा बढ़िया है Realme C15 के लेटेस्ट एडिशन से भी। तो अगर आपको अच्छा कैमरा चाहिए तो 6i आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा इन दोनों मोबाइल्स में। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे Realme 6i का डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया क्योंकि काफ़ी ज़्यादा शाइनी है और ये मोबाइल आपको वाइट कलर में भी मिलता है जो इस ब्लैक कलर से ज़्यादा अच्छा है। उसकी भी वीडियोज़ मैंने कई बार चैनल में अपलोड करी हैं, आप जाके देख सकते हैं। वाइट कलर में ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया लगता है। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो दोनों के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है साढ़े छः इंच का, लेकिन C15 में ये कमी है इसके अंदर आपको I P S H D plus की डिस्प्ले दी गई है। 6i के अंदर आपको I P S full H D plus display मिल जाती है, तो ये चीज़ 6i के अंदर ज़्यादा अच्छी है। बात करें दोस्तों यूज़ इंटरफेस के बारे में तो यूज़ इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। दोनों मोबाइल्स में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इन दोनों के अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। दोस्तों अंदर से चलाने में दोनों ही मोबाइल्स एक जैसे ही लगते हैं, चाहे आप इन दोनों में से कोई सा भी खरीदें, इस चीज़ में आपको फ़र्क देखने को नहीं मिलता। मुझे यूज़ इंटरफेस इन दोनों ही मोबाइल्स का नॉर्मल ही लगा। बाकी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में कैसे लग रहे हैं। लेकिन दोस्तों Realme 6i की डिस्प्ले में एक खूबी और ज़्यादा अच्छी ये है, इसके अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है। तो जब आप ऊपर नीचे स्क्रॉल करते हैं, इस मोबाइल को यूज़ करते हैं, तो आपको ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है Realme C15 के कंपैरिजन में। तो डिस्प्ले के अंदर ये खूबी ज़्यादा अच्छी है। डिज़ाइन के अंदर भी फ़र्क है। C15 के अंदर आपको नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है, Realme 6i के अंदर आपको पंच होल कैमरा मिल जाता है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर। इसी के साथ कलर्स के बारे में बात करें तो दोस्तों कलर्स जो है दोनों ही डिस्प्ले के अंदर आपको बहुत अच्छे दिए गए हैं। हालांकि एच डी प्लस डिस्प्ले है C15 के अंदर, लेकिन फिर भी दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी इसकी भी काफ़ी अच्छी है, ब्राइटनेस भी काफ़ी बढ़िया है। लेकिन 6i के अंदर आपको डिज़ाइन, 90 हर्ट्ज़ का refresh rate, full H D plus display, ये तीन चीज़ें और ज़्यादा अच्छी मिल जाती हैं Realme C15 से। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है। दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। वॉल्यूम के बटन आपको 6i में लेफ्ट साइड पर ही दिए गए हैं सिम की ट्रे के नीचे। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों में charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। टाइप सी पोर्ट है 6i के अंदर। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में पावर के बटन्स, C15 में वॉल्यूम के बटन्स राइट साइड पर हैं।
लेकिन दोस्तों सिक्स आई के अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में दिया गया है, जो पावर का बटन है यही फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। तो इस चीज़ का फ़र्क है इन दोनों के अंदर। सी फिफ्टीन में बैक पैनल पे दिया गया है। ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया दोनों के अंदर। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का टेन वर्जन मिल जाता है, इस चीज़ में दोनों बढ़िया हैं। अब दोस्तों फ़र्क है रैम और स्टोरेज को लेकर। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज, लेकिन सी फिफ्टीन के अंदर आपको ग्यारह हज़ार में दी गई है चार G B RAM. Realme six i के अंदर आपको तेरह हज़ार में मिल जाती है छः जी बी रैम। तो दो जी बी रैम आपको Realme 6i के अंदर ज़्यादा दी गई है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो सिक्स आई के अंदर आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार तीन सौ एम एच की। सी फिफ्टीन में आपको बैटरी दी गई है छः हज़ार एम एच की। इन दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप मिल जाता है। बैटरी के अंदर दोनों बढ़िया हैं, लेकिन और भी ज़्यादा अच्छा है Realme C fifteen latest edition. इसकी कीमत भी कम है और बैटरी और ज़्यादा अच्छी दी गई है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो सी फिफ्टीन के अंदर आपको मिलता है Snapdragon four sixty processor. Realme six i के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी नाइन्टी टी प्रोसेसर। अब देखिए अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो इन दोनों मोबाइल्स में कोई कंपटीशन नहीं है। Realme 6i के अंदर आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर दिया गया है Realme C15 से। प्रोसेसर को लेकर सिक्स आई बहुत ज़्यादा अच्छा है। अब दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो आप Realme 6i खरीदिएगा, क्योंकि इसके अंदर आपको डिस्प्ले का डिज़ाइन, इसी के साथ फुल एच डी प्लस display और नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट, ये तीन खूबियाँ ज़्यादा दी गई हैं सी फिफ्टीन से। तो अच्छे डिस्प्ले के लिए आप Realme 6i खरीदिएगा। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा तो भी आप Realme 6i ही खरीदिएगा, कैमरा इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। लेकिन अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी तो आप कम कीमत में सी फिफ्टीन लीजिएगा। अगर आपको बैटरी ही अच्छी चाहिए, आपके लिए मोबाइल में बैटरी ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप सी फिफ्टीन ही खरीदिएगा इन दोनों के अंदर। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी चाहिए तो आप सिक्स आई लीजिएगा, प्रोसेसर इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छा दिया गया है। बाकी अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो ये आपकी पसंद की बात है कि आपको देखने में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मुझे सिक्स आई का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा। तो इन दोनों मोबाइल्स के कंपैरिजन में देखा जाए तो डिज़ाइन के अंदर तो दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं, लेकिन डिज़ाइन के अलावा सी फिफ्टीन के अंदर आपको एक खूबी ज़्यादा अच्छी दी गई है जो कि है इसकी बैटरी। अगर आपको बैटरी ही सबसे इंपॉर्टेंट लगती है तो आप सी फिफ्टीन ले सकते हैं। बाकी दोस्तों Realme 6i के अंदर आपको चार चीज़ें ज़्यादा बढ़िया मिल जाती हैं। एक तो इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है, दूसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, तीसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, चौथा इसके अंदर आपको दो जी बी रैम ज़्यादा दी गई है। वैसे इसके साथ आपको एक और एक्स्ट्रा खूबी ये भी मिल जाती है, टाइप सी केबल है और फास्ट चार्जर ज़्यादा बेटर क्वालिटी का है। तो दोस्तों देखा जाए तो इन दोनों मोबाइल्स में काफ़ी बड़ा फ़र्क है क्वालिटी को लेकर। Realme 6i बहुत ज़्यादा अच्छा है सी फिफ्टीन से।
बस अगर इसमें बैटरी और बेटर होती तो तो मैं आपको क्लियरली 6i ही सजेस्ट करता। बाकी अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो आप C15 भी ले सकते हैं। बाकी दोस्तों हर एक चीज़ के हिसाब से देखा जाए तो 6i ही ज़्यादा बढ़िया है इन दोनों मोबाइल्स के अंदर। क्वालिटी वाइज यही मोबाइल ज़्यादा अच्छा है क्योंकि प्रोसेसर के अंदर, कैमरे में, इसी के साथ डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर काफ़ी बड़ा फ़र्क है। मुझे भी दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में 6i ही पसंद आया। मैं आपसे यही कहूँगा, अगर आप ग्यारह हज़ार में C15 का लेटेस्ट एडिशन लेने की सोच रहे हैं तो दो हज़ार महंगा 6i खरीदिएगा, यही मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। मुझे भी यही पसंद आया। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।